ओम नमः शिवाय, जय सिया राम, हर हर महादेव। आज की वीडियो में मैं शिव शक्ति दरबार के नियमों के विषय में आपको बताने जा रहा हूँ। अगर आप भी दरबार आना चाहते हैं या आ रहे हैं, क्योंकि ये जो 28 तारीख है, 28 अक्टूबर 2024 को मेहंदीपुर बालाजी में श्री सिद्धपीठ शिव शक्ति दरबार लगने जा रहा है। और दरबार में आने से पहले क्या नियम होने चाहिए, क्या आपको लेके आना है, क्या चीज़ें महत्वपूर्ण हैं, इस विषय पर पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगी। तो वीडियो को ध्यान से सुनना बारीकी से, ताकि एक एक चीज़ आपको समझ में आए। सबसे पहले तो जब भी आप दरबार आना चाहते हैं, यानी कि जैसे मान लीजिए कल आप दरबार आ रहे हैं, तो आज शाम को, आज शाम को सोने से पहले आपको एक सील पैक तिल के तेल की बोतल, ठीक है, एक सील पैक तिल के तेल की बोतल, ठीक है, और अच्छी क्वालिटी की हो, क्योंकि वो जो तेल है ना उससे आपकी पूछा भी आएगी और वो तेल अरदास लग के वो बाबा की अखंड जोत में जाता है, अरदास लग के, जिससे आपको फ़ायदा होता है, काम बनते हैं आपके, आपके घर की परेशानियां दूर करते हैं बाबा भोलेनाथ। तो एक अच्छी क्वालिटी का, चाहे आप कितना भी लाओ तेल, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, पर क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, है ना, भगवान को समर्पित कर रहे हैं। तो एक सील पैक तिल के तेल की बोतल पूरे घर में से एंटी क्लॉकवाइज घुमा के श्री सिद्धपीठ शिव शक्ति दरबार और अनिल भैया को साक्षी मान के बोलना है कि जो भी सकारात्मक या नकारात्मक शक्तियाँ हमारे घर में हैं वो सब इसमें आ जाएं, और फिर उसको आपको घर के मंदिर में रख देना है। सुबह जब आप आओगे तो सुबह आपको जब दरबार आओगे तो दरबार में उस तेल की तिल की बोतल को लेके आना है और एक चुटकी घर से मिट्टी लेके आनी है अपने घर की। अब कई बच्चे ये बोलते हैं कि गुरुजी हमारा घर तो पक्का है, आजकल तो सभी के घर पक्के हैं, पर जो आपके पैरों की मिट्टी है, जैसे आप झाड़ू लगाते हैं ना तो कूड़ा करकट का हल्का हल्का मिट्टी होती है, वो आपको लेके आनी है। ठीक, दो चीज़ मैंने आपको बता दी, तिल के तेल की बोतल आपको बता दी और घर की एक चुटकी मिट्टी। अब तीसरी चीज़ आपको क्या लेके आनी है, वो बाबा का भोग लेके आना है। बाबा का भोग यानी कि बाबा भोलेनाथ माँ कालका को जो भोग लगेगा वो लेके आना है। अब कई लोग जो भोग लाते हैं ना वो इतना सस्ते में रहते हैं या फिर ऐसे रहते हैं कि चलो कुछ भी ले आते हैं। तो मैं आपको बता दूं, चाहे आप थोड़ा लाओ पर अच्छी क्वालिटी का बाबा के लिए भोग लाओ। जो भोग आप, जो चीज़ आपको पसंद है, है ना, वो लेके आओ ताकि बाबा को वो भोग लग सके। हम भगवान को जो अर्पित करते हैं वो सबसे अच्छी से अच्छी चीज़ अर्पित करते हैं। तो एक तो ये तीन चीज़ें आपको लेके आनी है। अब एक और चीज़ आपको लेके आनी है, चौथी चीज़, वो भी एक दिन पहले आपको लगानी है, वो है अरदास। जैसे आप 28 को आओगे तो 27 को अरदास लगानी है और वो आपको लेके आनी है, या उससे पहले भी आप लगा सकते हैं। अब अरदास कैसे लगाई जाएगी, कई बच्चे ये कह सकते हैं कि अरदास कैसे लगाए। तो श्री सिद्धपीठ शिव शक्ति दरबार की जो अरदास लगेगी उसके विषय में बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना।
आपको एक लाल कपड़ा लेना है सवा मीटर, लाल कपड़ा सवा मीटर लेना है और उसमें एक मुट्ठी पीले चावल हल्दी से रंग लीजिए और पीले चावल रख दीजिए। उसमें इक्कीस रुपये रखने हैं, ग्यारह लौंग दो इलायची रखनी है आपको उसमें, और उसकी दो गांठें मारनी है और हाथ मतलब हाथ में लेकर अपने मंदिर में माथे से लगाकर श्री सिद्धपीठ दरबार और अनिल भैया को साक्षी मानकर आपको अरदास लगानी है। इस अरदास में आप अपनी दो इच्छाएँ बता सकते हो, जो भी जैसे बच्चों की शादी की कोई दिक्कत चल रही है, या घर में बरकत नहीं हो पा रही है, या आपके घर में कोई नेगेटिविटी की दिक्कत है, भूत प्रेत आदि की दिक्कत है, कोई भी ऐसी दिक्कत या कोई असाध्य रोग है जो नहीं जा रहा, तो दो इच्छाएँ आप बाबा के सामने, दो गांठें आपने लगाई है, दो इच्छाएँ बता सकते हो अपने मंदिर में और उसको रख देना है अपने घर के मंदिर में। जब आप दरबार आओगे तो आपको ये अरदास लेके आनी है। तो आपको क्या क्या लेके आना है? तिल के तेल की बोतल, घर की मिट्टी, बाबा का भोग और अरदास लेके आनी है। तो ये तो हो गए क्या लेके आपको आना है। दरबार बिल्कुल निःशुल्क है, दरबार में कोई चार्ज नहीं लगता है, निःशुल्क दरबार है, कोई पैसा आपको दरबार में नहीं देना होता, ना कोई फीस देनी होती है, ठीक है। बाकी हम लोग कोशिश करते हैं बाबा के आशीर्वाद से, आज्ञा से हम आपके लिए क्या कर सकते हैं, चाहे भोजन की व्यवस्था हो, चाहे जल की व्यवस्था हो, या किसी भी तरीके से। अब नियम क्या है वो सुन लीजिए। सबसे पहले जब आप दरबार आएँ तो अपने घर से सीधा, किसी के घर नहीं रुकना, आपको सीधा जो तेल है या अरदास है वो सीधा लेके दरबार आपको पहुंचना है। आप धर्मशाला लेते हो वहाँ रुक सकते हो, ठीक है, पर किसी के घर नहीं रुकना, सीधा आपको दरबार आना है। दूसरा नियम कि जब आप दरबार आओगे तो किसी अन्य दरबार की निंदा आपको नहीं करनी। कई बच्चे जो दरबार में आते हैं और वो अन्य दरबार की निंदा करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि कई लोगों का प्रारब्ध ऐसा होता है और कई लोग <clears throat> भटकते रहते हैं इस दरबार में, कभी उस दरबार में, कभी उस दरबार में, उनका मन इतना चंचल हो जाता है कि वो रुक नहीं पाते और वो दरबारों की बुराइयां करते हैं। एक दरबार गए तो दूसरे दरबार में बुराइयां करती, फिर उस उसके दरबार में गए फिर उस बुराई दरबार की बुराइयां करती। तो आपको तो दरबार में आप किसी की भी निंदा ना करें, किसी दरबार की, किसी भगत की निंदा बिल्कुल भी ना करें, ठीक है। अगर आप निंदा करते हैं तो इसका मतलब आप दरबार की निंदा करते हैं, दरबार में बैठकर ही तो आपकी पूछा नहीं आएगी, आपके काम नहीं बनेंगे, ये सौ परसेंट है, ठीक है। उसके बाद में जब आप दरबार में बैठे रहेंगे तो बाबा से चित लगाएं, बाबा से अरदास लगाएं, ठीक है, दरबार में, और अपनी समस्या को मन ही मन बाबा से विनती करके बोलें और हृदय के साथ बोले, भाव के साथ बोले, क्योंकि श्री सिद्धपीठ शिव शक्ति दरबार एक ऐसा दरबार है जो निःशुल्क भी है और जिसमें सभी के काम बनते हैं। ऐसी ऐसी बीमारियां, ऐसी ऐसी जो काम है वो बनते हैं, लोगों की बीमारियां ठीक होती हैं जो शायद कहीं ना हो, ठीक है। तो वो बाबा की कृपा के कारण ही होता है और जब आप हृदय से बाबा से प्रार्थना करेंगे तो सौ परसेंट आपका काम होगा। तो ये थी नियम जो मैंने आपको बताए हैं। तो मुझे आशा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। पहली बार चैनल पे हैं तो चैनल पे लाइक कीजिए, चैनल को शेयर कीजिए वीडियो को, ताकि और लोगों तक ये वीडियो जाए और उन लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। साथ साथ में आपके सीधा हाथ पे बेल आइकन है, उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाकर आल पर सेट कीजिए ताकि जो जानकारी हम डालें वो आपको सबसे पहले मिले। बाबा भोलेनाथ आप पर कृपा करें, आपकी झोली भरे। हम मिलते एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।